बिपक्ष के 26 दलों के मुकाबले एंडिये के 38 दलों की अहम बैठक प्रधानमंत्री के निदित्व में होने वाली है उस बैठक में शामिल होना है हमके राश्य निता जीतना मांजिये पुरुमुक्यमंत्री विहार सर लोग पूछ रहे हैं कि बिहार और देश में कि जिस बीजेपी पर ही आरोप लगता था कि वो छित्रिये दलों की दुस्मन है वो सभी छित्रिये दलों के अस्तित्व को खा जा रही है वही बीजेपी अब 36 नहीं 38 दलों के साथ एक बड़ी बैठक कर रही है लोग पूछ परमभी काल में मनुष नंगा रहता था लेकिन आज जवाना बदला है कैश्मी सताब्री में हैं तो हम लोग अनेक बेश्मुजा से अशादी थे तो इंडिये में पहले क्या होता था क्या ना होता था वो मैं नहीं जानता इधर मैं देख रहा हूं कि नरेंद मोडी जी ना सिर्फ हिंदुस्तान में बल्की बीदेशों में भी अपना पर्चम ओला रहा है और पर्चम का हाल तो यह है कि कोई राष्टा ध्यक्ष हमारे राष्टा ध्यक्ष को पैरिछो के प्रनाम करता हो यह कोई मामूली बात नहीं है साइद ऐसा इतियात में कहीं नहीं होगा तो उस अस्तर में नरेंद मोडी जी आगे पहुंशी है एक बात दूसरी बात नरेंद मोडी जी की महानता है या भाजपा की महानता है या कहिए एंडिये की महानता है कि एस होते हुए कि भाजपा स्वें कमपिटेंट है अपनी सर करकार चलाने के लिए बाबजूद उसके वो गठबंधन के लोगों को भी उन्होंने तरजीत दी है इसलिए कि समावेसी जो निव्ज होते हैं या समाचे बेशी कस्तरकारें होती है उसको चलाने के लिए उद्दत हैं और एही कारण है कि आज वो सब को बुला-बुला के बा गैवा कैसे हो ठीक धंग से जिसमें सब लोगों के प्रतिनिधित को हो शब चेत्रों का परतमेश दूस्के लिए ओ आज बैठक कर रहा है आप डूसरी और जो बेंगलुरू में बैठक हो रही है जो सिर्फ सत्ता प्रापती के लिए हो रही है और मेरा कहने का मतलब कि चें तो नरेंदर भाई मोदी जी का कोई सब्स्टिचूट अभी हिंडुस्तान में नहीं दिखता है और यहां तक विरोधी का सवाल है आप सुनते होंगे कि बेंगलोरू में जीस आदमी को कन्वेनर बनाने की बात चली थी उसके खिलाप वहां बहुत रहा क्या पोस्टर वाजी हो रही है ममता बनार जीर कुछ बोल रही है और दिवाल साहब बहुत मनाने पर कांग्रेस के लोग यहां पर आए कि भाई यहां द्यार देश का हम आप समर्थन करेंगे तब तो कहने का मतलब कि आपस में ही अभी यह लोग एक नहीं है इसलिए यह ने को लोग मिल करके हैं लेकिन सब अलग-अलग हैं इसलिए इन लोगों का बैठाक सत्ता के लिए है जिसका नेतित्व कोई नहीं करने वाला है और वहां नजेंद्र मोदी जी मजबूत खंभा हैं और उनके नेतित्व में सारी बाते हो रही है कि देश को कैसे आगे बढ़िया से ले जाया जा है ताकि सभी लोग का परतिने रिट हो और सभी लोग कभला हो एक छोटा सा और आखरी सवाल है सरकी लोग यह पूछ रहे हैं कि चुनावी राजनीत में 2015 में इसी विहार निवास में जब एंडिये का वही कुन्वा आप थे उपंदर को स्वाह थे रामिलास पासवान की प पूछ रहे हैं कि 2019 में जो छोटे-छोटे राजनीतिक दल हैं जो छेत्रिये जिनका अपना वजूद है और वो बैसाखी का काम करेंगे बीजेपी के पास तो क्या आपको लग रहा है कि जो फार्मूला है जो राजनीतिक परतिबद्धता है आपके सपोर्टर समर्थरों के बीच में आपके अपने सहयोग्यों के बीच में क्या वो फार्मूला एंडिये बिठा पाएगी और यही कमोवेशी सिती देखिए कि ओंपरकास राजवर की पाठी उत्तर प्रदेश में हो अनुप्रिया पटेल हो संजय निसाध हो तो यह जो फार्मूला है और जो बार- दल का अगर महत तो नहीं समझते और नहीं देते तो मैजरीटी उनके पक्ष में है अपने स्वें सरकार्त बना लेते किसी दुसरे को क्यों साथ उन्होंने रखा तो एक उदार विचार है एक ब्रोड ठींकिंग है उसके तहत उन्होंने किया आज भी वो कर रहे हैं तो ब् शीराज साहब हो एस सब लोग ये सौच करके आए हैं कि हरतरह के लोगों का पर्चनेदेटर नरियंदर्भाई मोदी जी की सरकार में रहे और शब की बात की जानकारी नरेंद भाय मोदी जी को मिलते रहे ताकि देश के अन लोग जो हैं उनका विकास हो उनकी बात हो उनका पर्चनेदित हो और दूसरे तरफ वो लोग तो अभी नेता बहीन है जब बराती है तो बिना दुल्हा का बराती कैसे शलेगी तो बिना दुल्हा का नाम पेश किया जा होता है तो वो लोग सिर्फ सत्ता प्राप्त वसत्ता हम नहीं समझते हैं कि दो हजार चोबीस में किसी परकार की परिवटता होने जा रहे है एक बात दूसरा एंगे लिए है कि मालिय नितीश कुमार जी के साथ हम रहे हैं और आप जानते हैं कि बिढान सभा में मीडिया के माध्यम से उन से परसनली मिल करके हम प्राया जो उनकी कमियां थी गिनाते रहें और साइद इसी लिए उन्होंने कहा कि ये बाहर रहेगा तो बार बार हमको टोकते रहेगा इसलिए सर्त रखो कि हमारी पार्टी में आ जाए तब तो कुछ नहीं बोलेगा इसलिए उन्हों करो और नहीं तो बाहर जाओ तो हम मर्ज करने वाले कब थे हम तो उनके खिलाफ सुरू से रहे हैं कि दारू तारी का जो आप प्रटिवन लगाया है वो गलत लगाया है बालू निती आपका खराब है आप लाइन डिफॉर्म्स अचा नहीं कर रहे हैं बचियों के इजुक लगता है कि आपकी आप सी प्रतिवन दिता लोग एक साथ कर लेंगे सीटों की जो समस्या है बहुत सारे जगों पर आप चिराग पास्वान उपेंदर को स्वाह यह लग रहा है कि आपको संतुष्ट कर देगी बीजए बस छोटा सब्सक्राइब कोई क्या है कि इनकी क्या की मंसा है कोई नहीं जानता है लेकिन जितन मांजी जो हिनुष्टानी महां मोचआ से कुल चलाता है और अपने प्रारंभी काल से ही राजनीतिक प्रारंभी काल से और हिनुष्टानी अब हमोचा के सिर्जन से ककी शत्ता के पीशे नहीं दोला है। आज भी हम जर्व एंडिये में आये हैं, तो हमारा कोई शर्त नहीं है। सिर्फ हूर सिर्फ हम यही करते हैं, कि जदी हमारी उप्योगता समझते हैं, तो हमारी शम्ता के अनुशार आप हमको उप्योग में लावे हैं तो भीहार के पुर्व मुख्यमंत्री जी तरह मांजी हैं जो इंडिये की बैठक में शामिल हो रहे हैं और कर रहे हैं कि बगैर किसी सर्थ के ये बीजेपी के विवेग पर निर्वर है कि उनका राज़ती के इस्तेमाल वो किस अस्तर पर करती है कैमरामेन मिंटू सिंग के साथ रिसी केस कुमार न्यूज 24 दिल्ली